हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में Mobile Parasite में। आज हमारे पास है Redmi Note 11 जो कि काफ़ी अच्छी प्राइसिंग में आपको मिल जाता है, प्राइसिंग 13,500। तो इसी स्मार्टफोन के आज हम यहाँ पर tips & tricks आपसे शेयर करेंगे। तो चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो सबसे पहला फीचर यहाँ पर आपको मिल जाता है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का। आपको जाना है सेटिंग में, यहाँ पर आपको जाना है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में। यहाँ पर आप जो है देखोगे बाय डिफ़ॉल्ट ऑन नहीं रहता है, तो आपको यहाँ पर एनेबल करना रहेगा। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का आपको फीचर सिर्फ 10 सेकंड्स के लिए यहाँ पर मिलता है, ऑलवेज नहीं ऑन रहता है ये, इसका नाम ही ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है बस। यहाँ पर आपको सिर्फ 10 सेकंड के लिए देखने को मिल जाता है। तो इसमें आप कस्टमाइजेशन वगैरह आप देख सकते हो, यहाँ पर कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि अपने फ़ोटोज़ वगैरह आप लगा पाओ तो यहाँ पर आप फ़ोटो भी आपने लगा सकते हो। यहाँ पे और भी इनबिल्ट आपको देखने को ये सारे एनालॉग डिजिटल क्लॉक आपको देखने को मिल जाएगा, एनालॉग क्लॉक आपको देखने को मिल जाएगा, कुछ इस तरीके से डिज़ाइन वगैरह आपको देखने को मिल जाएगा। बहुत सारे आपको यहाँ पर फीचर्स देखने को मिल जाएगा जो आप यूज़ कर सकते हो। जैसा कि मैंने आपको बताया, कस्टमाइजेशन भी आप यहाँ पर कर सकते हो। कलर्स वगैरह अगर आपको चेंज करने हैं तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो ये बहुत अच्छा फीचर है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का, काफ़ी अच्छा है। 10 सेकंड के लिए बस होता है, यूज़ कर पाओगे अगर आप टैप और यूज़ करने के लिए आपको इसको इनेबल करना होगा, बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ रहता है। तो यहाँ पर आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसी के नीचे नेक्स्ट सेटिंग की बात कर लेते हैं। नोटिफिकेशन इफेक्ट आप देख सकते हो, उसी के नीचे आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको जो है नोटिफिकेशन कोई भी अगर आती है तो कुछ इस तरीके से आप इफेक्ट वगैरह यहाँ पर यूज़ करते हो, जिसको आप यूज़ करना चाहते हो यहाँ पर आपको कुछ जो है इनबिल्ट देखने को मिल जाएंगे। इन सारे इफेक्ट को अगर आप यूज़ करना चाहते हो तो आप यूज़ कर सकते हो, अगर आपको नहीं यूज़ करना है तो आप इसको ऑफ भी कर सकते हो। यहाँ पर आपको देख सकते हो इनएक्टिविटी पे आप जो है आप स्मार्टफोन अगर आपने है 30 सेकंड 15 सेकंड बाद जैसे आपने स्मार्टफोन यूज़ किया रख दिया, अगर आप चाहते हो उसको ऑटोमेटिक बंद हो जाए तो आपको जो है यहाँ पर उसके हिसाब से टाइमिंग वगैरह जो आप भी यूज़ करना चाहते हो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। रेस टू वेक का ऑप्शन आपको यहाँ पर एनेबल करना होगा। अगर आप चाहते हो स्मार्टफोन को आप रेस करो तो यहाँ से इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। रेस टू वेक एनेबल करने के लिए आपको यूज़ करना पड़ेगा। साथ ही साथ यहाँ पर आपको जो है डबल टैप पर वेक ऑफ, डबल टैप पर ऑफ का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कुछ इस तरीके से आप इसको एनेबल करके यूज़ कर पाओगे। नेक्स्ट यहाँ पर सेटिंग आपको उसी के नीचे देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो लॉक स्क्रीन फॉर्मेट। इसके नीचे आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन जो है देखने को नहीं मिलेंगे, बट यहाँ पर जो है तीन आपको देखने को मिलते हैं जो आप यहाँ पर यूज़ कर पाओगे लॉक स्क्रीन का फॉर्मेट यहाँ पे चेंज करने के लिए। साथ ही साथ यहाँ पर आप जो है नाम वगैरह जो भी आप जो है अपना नाम लिखना चाहते हो, जो भी आपको A to A X Y Z जो भी लिखना हो आपको यहाँ पर इसको यूज़ करके लिख सकते हो आप। तो यहाँ पर आप कस्टमाइजेशन भी कर सकते हो।
नेक्स्ट हम जो है दूसरे फीचर की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको सेटिंग में जाना है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में जाना है, नीचे आपको लॉन्च कैमरा का ऑप्शन दिख रहा है, इसको आप एनेबल करोगे। लॉक करने के बाद अगर जो है स्मार्टफोन आपको कैमरा ओपन करना है तो वॉल्यूम डाउन को दो बार आप प्रेस करोगे तो यहाँ पर आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। इसके बाद हम दूसरे फीचर की बात कर लेते हैं तो आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा डिस्प्ले का, आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको जो है दो मोड देखने को मिल जाते हैं, लाइट मोड, डार्क मोड। तो यहाँ पर अगर डार्क मोड आप यूज़ करोगे तो यहाँ पर आपको जो है कुछ इस तरीके से यूज़र इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको जो है यहाँ पर जो है टोटल यहाँ पर आपको जो है देख सकते हो ब्लैक में आपके इस गूगल सर्च वाला ऑप्शन भी आपका ब्लैक में हो जाता है। यहाँ पर जो है डार्क मोड यूज़ करने का मेन आपको जो है फ़ायदा आपको जो है डीप ब्लैक बहुत अच्छे देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ ही आपको बैटरी भी जो है कम कंज्यूम होती है। इसको आप स्केड्यूल भी कर सकते हो, टाइमिंग वगैरह अपने हिसाब से सनसेट टू सनराइज़ भी यहाँ पे कर सकते हो आप, जो आपको बेटर लगे आप उसके हिसाब से कस्टमाइजेशन भी यहाँ पर कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पर ये सारे ऑप्शन आपको कस्टमाइजेशन के देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ब्राइटनेस लेवल, उसी के नीचे आपको रीडिंग मोड देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लासिक, पेपर, साथ ही साथ इसको भी अगर आप स्केड्यूल करना चाहते हो तो यहाँ पर आप टाइमिंग भी कर सकते हो, जो अपने हिसाब से सेट करना है तो आप यहाँ से कस्टमाइजेशन कर सकते हो। तो जब जब पढ़ने के लिए जब आप जो है चाहते हो यूज़ करना तो आप इसको टाइमिंग वगैरह जैसे आप जैसे डे में पढ़ते हो तो दिन में का टाइमिंग सेट कर लो, रात में पढ़ते हो तो रात में। कलर स्कीम आपको मिल जाती है, यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर नीचे ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिस हिसाब से आपको सेट करना है आप कर सकते हो। यहाँ पर और भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, डिफ़ॉल्ट, वार्म, कूल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो जिस जो आपको बेटर लगे आपकी जो है तो आप उसको यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर रिफ्रेश रेट की बात कर लेते हैं तो एमोलेड पैनल है, यहाँ पर sixty hertz, ninety hertz refresh rate दो ऑप्शन आपको मिल जाता है। नाइन्टी हर्ट्ज पे आपको स्मूदर परफॉर्मेंस मिल जाएगी। आप देख सकते हो एनिमेशन चल रही है यहाँ पे, उसको आप क्लियरली देख सकते हो। यहाँ पर आपको उसको दिखाने के लिए कि यहाँ पर कौन से स्मार्ट जो है किस पे आपको स्मूदर परफॉर्मेंस मिल जाएगी, वो आपको एनिमेशन इसलिए दिखाया गया। उसी के नीचे आपको जो है ऑप्शन देखने को मिल जाता है फॉन्ट का, जो भी आपको फॉन्ट पसंद हो वो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, डाउनलोड कर कर सकते हो यहाँ से। अभी यहाँ पे लोड होने में थोड़ा टाइम लग रहा है, नेट का जो है स्लो चल रहा है। उसी के नीचे आपको टेक्स्ट साइज़ देखने को मिल जाता है। टेक्स्ट साइज़ यहाँ पर आप जो है जो आपको यूज़ करना है उसको आप यूज़ कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। नेक्स्ट फीचर हमारा यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में आप जाओगे, नीचे आपको देखने को मिल जाएगा कंट्रोल सेंटर, उस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको जो है कंट्रोल सेंटर स्टाइल देखने को मिल जाएगा। दो ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। अभी जो है ये आपका न्यू वर्जन है, अब अगर आपको इसको चेंज भी करना चाहते हो तो यहाँ पर ओल्ड वर्जन आपको कुछ इस तरीके से आपको मिल जाएगा देखने को। जो आपको पसंद हो दोनों में से जो भी आप यूज़ करना चाहते हो तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। इसी के नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है स्टेटस बार। यहाँ पर आप देख सकते हो शो नोटिफिकेशन आइकन, जो भी नोटिफिकेशन आती है उनकी आइकन्स अगर आपको देखना चाहते हो तो आइकन को इनेबल करना, नहीं देखना चाहते हो तो यहाँ पर आपको डिसेबल करना है। यहाँ पर आपको नेटवर्क स्पीड का ऑप्शन देखना चाहते हो तो आपको यहाँ पर इनेबल करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो इनेबल करने के बाद नेटवर्क स्पीड आपको यहाँ पर शो करेगा।
उसी के नीचे आपको यहाँ पर देख सकते हो ऑप्शन आप देखने को मिल जाता है बैटरी इंडिकेटर। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तीन तरीके के बैटरी इंडिकेटर आपको मिल जाएंगे। जो भी आपको यूज़ करना है अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ से जो है चेंज कर सकते हो ईजिली। साथ ही साथ आपको नीचे ऑप्शन देखने को मिल जाता है हाइड नॉच। तो यहाँ पर आप जो है कैमरा का पंच होल आपको जो है यहाँ पर अगर छिपाना है तो इसको आप अगर हाइड करना चाहते हो यहाँ पर आपको हाइड करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको यहाँ से चेंज कर सकते हो। नेक्स्ट फीचर आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको जो है टैप करना है, होल्ड करना है, आपको यहाँ पर जो है सेटिंग पे क्लिक करना है, मोर पे जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हो होम का ऑप्शन दिख जाएगा। तो यहाँ पर आप जो है ऐप ड्रॉअर अगर अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ तो आप क्लासिक यूज़ करोगे तो सारी एप्लीकेशन आपको ऐप ड्रॉअर आपको नहीं मिलेगा। फिर आपको लेफ्ट राइट से सारे स्वैप करोगे तो सारी एप्लीकेशन आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। उसको अगर आप नहीं यूज़ करना चाहते हो तो आपको टैप करना है, होल्ड करना है, सेटिंग में जाना है, मोर में जाना है, होम स्क्रीन, यहाँ पर आपको ऐप ड्रॉअर को सेलेक्ट करना है, तो आप इजीली यूज़ कर पाओगे। वापस आप देख सको कुछ इस तरीके से आप जो है ऐप ड्रॉअर यूज़ कर पाओगे। इसी के नीचे आपको एक और सेटिंग मिल जाता है, टैप करके होल्ड करना है, मोर में जाना है, होम स्क्रीन में जाना है। यहाँ पर आपको नीचे देख सकते हो सेटिंग आपको देखने को मिल जाएगा। बैकग्राउंड, इस पर आपको यहाँ पर अगर जो है ऐप ड्रॉअर जो आप ऐप ओपन करोगे उसके बैकग्राउंड में अगर आप लाइट मोड यूज़ करना चाहते हो, डार्क मोड, यहाँ पर आपको जो है ये तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसको अगर आप यूज़ करोगे तो वॉलपेपर जो अभी आप लगाकर यूज़ करोगे उसको जो है अप्लाई करोगे तो आपको वॉलपेपर जो है ऐप ड्रॉअर ऐप ओपन करोगे तो आपको सारे आपको यहाँ पर दिख जाएगा। देखिए आपको जैसे यहाँ पर क्लियरली विजिबल है। इसको अगर आपको जो बंद करना है तो जो है यहाँ पर टैप करके होल्ड करके मोर पे जाना है, होम स्क्रीन, यहाँ से आप इसको बैकग्राउंड में जाना है, यहाँ से आपको इसको बंद करना है, अप्लाई कर देना है। तो वापस देख सकते हो आप लाइट मोड यहाँ पर आप फिर से यूज़ कर पाओगे। नेक्स्ट सेटिंग आपको फिर से उसी में जाना है, सेटिंग में जाना है, मोर में जाना है। यहाँ पर आपको जो है सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जेस्चर यूज़ करने के लिए आपको जो है यहाँ पर देख सकते हो, अगर आप जेस्चर यूज़ करना चाहते हो तो किस तरीके से आपको इनेबल करना है। बटन यूज़ करना है तो बटन आप इनेबल कर सकते हो। जेस्चर आप इस तरीके से यूज़ करके देख सकते हो। आप यहाँ पर इनेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। पर्सनली मुझे भी जो है बटन जो है ज़्यादा बेटर लगता है, जेस्चर मैं भी बहुत कम यूज़ करता हूँ तो मैंने वापस लगा दिया है। उसी के नीचे आपको जो है यहाँ पर देख सकते हो बटन का शॉर्टकट आपको है यूज़ करना चाहते हो, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। अगर आप जो है देख सकते हो यहाँ पर long press the menu button पे आप क्लिक करोगे तो जो भी आपको यूज़ करना है उसको आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेट कर सकते हो। पावर प्लस बटन पे ऑप्शन जो आपको यूज़ करना है यहाँ पर सेट कर सकते हो। तो ये सारे शॉर्टकट्स हैं जो कि आप यूज़ करना चाहते हो डे टू डे लाइफ में आप इजीली यूज़ कर पाओगे। यूज़ करना चाहते हो तो आप इनेबल कर सकते हो। यहाँ पर आपको आइकन का साइज़ चेंज करने को देखने को मिल जाता है अपने अकॉर्डिंग। अगर आपको छोटा आइकन रखना है छोटा रखिए, बड़ा रखना हो बड़ा रखिए, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो उसको। साथ ही साथ मैं आपको लेआउट दिखा देता हूँ। यहाँ से आप देख सकते हो यहाँ पर।
इस तरीके से आपको जो है चार एप्लीकेशन आपको लाइन से दिख जाएगी। यहाँ पर आपको पिंच आउट करना है, यहीं पर आपको जो है लेआउट चेंज कर सकते हो यहाँ से ईजिली। यहाँ पर मैंने चेंज कर दिया, आप देख सकते हो अभी चार एप्लीकेशन थी, यहाँ पर आप जो है पांच एप्लीकेशन हो गई एक लाइन में। तो कुछ इस तरीके से आप लेआउट भी चेंज कर सकते हो अगर आप चाहते हो अपनी जो है चेंज करना। साथ ही साथ यहाँ पर आप जो है ट्रांजिशन इफेक्ट भी यूज़ कर सकते हो। बहुत सारे आपको ट्रांजिशन इफेक्ट में यूज़ करने को मिल जाएंगे, जो कि आप डे टू डे लाइफ में आप इसको यूज़ कर सकते हो बहुत अच्छे, अच्छे तरीके से। दिन में जितनी बार आपको यूज़ करना है यूज़ कर सकते हो, जब आपका मन हो तब आप यूज़ कर सकते हो ईजिली, बहुत ही अच्छे तरीके से। नेक्स्ट फीचर की बात कर लेते हैं। आपको यहाँ पर टैप कर होल्ड करना है, आपको यहाँ पर सेटिंग में जाना है, मोर में जाना है, नीचे से आपको स्लाइड करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो अरेंज आइटम्स इन रिसेंट, जो भी एप्लीकेशन आप रिसेंट में यूज़ करते हो तो यहाँ पर अभी वर्टिकली ये देख सकते हो। यहाँ पर आप इसको आप चेंज करके हॉरिजॉन्टल भी कर सकते हो। फिर से आपको टैप करके सेटिंग में जाना है, मोर में जाना है, आपको अरेंज आइटम इन रिसेंट में जाना है, वहाँ पर आपको ऑप्शन दिख जाएगा हॉरिजॉन्टल का, आप कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन आप यूज़ कर रहे हो रिसेंट में, अगर उसको आप ब्लर करना चाहते हो, जैसे कि ये सारी एप्लीकेशन अगर आप ब्लर करना चाहते हो तो इसको भी आप कर सकते हो। आपको सेटिंग में जाना है, सेटिंग में आपको जाने के बाद आपको वहीं फिर से मोर में जाना है, मोर में आप नीचे ऑप्शन आपको दिखेगा ब्लर ऐप, तो इस पर आप जो है जो भी ऐप ब्लर करना चाहते हो, अगर सारी करनी है तो आपको यहाँ कर सकते हो इनेबल। मैंने अभी यहाँ पर अमेज़ॉन को कर लिया है सेलेक्ट, तो यहाँ पर अमेज़ॉन खोल लिया। अब आपको दिखा देता हूँ, रिसेंट में आप जाओगे तो कुछ इस तरीके से आपको ब्लर हो जाएगा। तो आपको जो एप्लीकेशन करना है तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। नेक्स्ट फीचर हमारा है स्क्रीन रिकॉर्डिंग का। अगर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करनी है तो यहाँ पर आपको जो है रिजोल्यूशन वगैरह आप यहाँ से चेंज करना चाहते हो चेंज कर सकते हो। साथ ही साथ वीडियो की क्वालिटी भी अगर आप जो अपने हिसाब से सेट करना है यहाँ पर ऑप्शन आपको दिख जाएंगे, वो सेट कर सकते हो। साथ ही साथ वीडियो को जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग अगर आप करते हो तो माइक अगर ऑन रखना है ऑन रख सकते हो। जो भी आपको ऑप्शन यहाँ पर मिल जाते हैं अवेलेबल ये कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर एफ पी एस भी सेट कर सकते हो आप, जो भी आपको फ्रेम रेट रखने हैं वो आप यहाँ पर मैक्स थर्टी एफ पी एस पर रख सकते हो। नेक्स्ट फीचर हमारा है Special features. आप उसको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में आप यहाँ पर Special features पे जाओगे, यहाँ पर आपको जो है वीडियो टूल बॉक्स दिख जाएगा, इसको आप इनेबल करना है। यहाँ पर आपको मैनेज वीडियो पे ऐप पे टैप करना है। यहाँ पर आप जो है फिलहाल के लिए मैं यूट्यूब पे जो है टैप करके जो है यूज़ इनेबल कर देता हूँ। अब मैं यूट्यूब पे कोई वीडियो आपको प्ले करके दिखा देता हूँ। जैसे कभी-कभी क्या होता है ना, कोई यूट्यूब पे जो है हम जो है गाना वगैरह सुन रहे हैं, उस पर आपको जो है सिर्फ वीडियो बंद करना है, सिर्फ साउंड सुनना है, कोई भी चीज़ मूवी वगैरह सिर्फ साउंड सुनना चाहते हो तो यहाँ पर आपको जो है इस तरीके से ऑप्शन इसको यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे आपको साइड से स्लाइड करना है, यहाँ पर कान का ऑप्शन दिखेगा ईयर का, उसको आपको टैप करना है। यहाँ पर आपको जो है स्मार्टफोन लॉक हो जाएगा, बट वहाँ पर आपको साउंड वगैरह ईजिली आप जो है सुन सकते हो। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर्स था, इसलिए मैंने आपको बताया। नेक्स्ट फीचर हमको यहाँ पर मिल जाता है सेटिंग में। सेटिंग में आपको जाना है यहाँ पर एडिशनल सेटिंग में।
यहाँ पर आपको जो है रैम एक्सपेंशन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको वन जी बी रैम का एक्सपेंशन मिल जाता है, जिसको आप यूज़ करके अपने जो है परफॉर्मेंस को बेटर कर सकते हो। ये आपको यहाँ पर वन जी बी का देखने को मिल जाएगा। उसी में आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है क्लियर स्पीकर। कभी कभी जो है स्पीकर आपको जो है जो है साउंड वगैरह आपको जो है क्लियर नहीं होता, तो यहाँ पर आप जो है इसको टैप करोगे थर्टी सेकेंड के लिए कोई एक जो है साउंड यहाँ से निकलेगा, तो उसको जो है आपका जो है क्लियर यहाँ पर आपका स्पीकर साफ़ हो जाएगा, थोड़ा आपको क्लियरिटी बढ़िया हो जाएगी। तो आप इस फीचर को यूज़ कर साथ ही साथ आपको यहाँ पर डिजिटल वेलबींग का जो है अगर आप जो है यूज़ करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी आपके दिन भर के जो है यूज़ रहेंगे, नोटिफिकेशन लॉक कितनी बार आपने खोला, तो यहाँ पर सारी चीज़ें आपको दिखा देगा। यूट्यूब देखा क्या चीज़, सारी चीज़ें यहाँ पर आप देख सकते हो। तो ये सारे फीचर्स थे, बहुत अच्छे थे, इसलिए मैंने आपसे शेयर किया फ्रेंड। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। ऐसे ही कंटेंट हमारे चैनल पर आपको मिलते रहेंगे। कौन सा फीचर आपको बेटर लगा आप हमें कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो हमारे जल्दी ही चैनल पर आपको मिल जाएगी। अनबॉक्सिंग की वीडियो भी हमारे जो है चैनल पर आपको पोको का बहुत जल्दी मिलने वाला है। डिलीवरी जिस दिन हो जाएगी उसी दिन आपको मिल जाएगा। Till then thank you so much for watching my video. Do like and subscribe my channel.